रिवा जिले की चुरहटा थाना शेत्र के सुमेदा गाउ में एक व्यक्ति द्वारा की गई विवादित पोश्ट के बाद अलग-अलग संगठनों द्वारा सोमवार को की गई शिकायत के बाद आज पुलिस ने संबंधित व्यक्ति के विरुद्ध अपराध पंजी बद्ध किया है बताया गया है कि सुमेदा गाउ निवासी पवन सिंग के नाम से फेस्बूक अकाउंट से नवरात्र पर्व पर आदि शक्ति पर विवादित टिपड़ी की गई थी जिसके बाइरल होने के बाद अलग-अलग समाजीक और सनातनी संगठनों ने एकत्र होकर जिले के पुलिस कप्तान को ज्यापन सौपा था जिस पर पुलिस अधिक छक ने साइबर सेल को मामले में जाच के आदेश दिये थे आज मंगल बार को विवादित पोस्ट के मामले में चुरहटा पुलिस ने आरोपी के विरुद्ध विभिन धाराओं में अपराध पंजी बद्ध किया है अई सुनते हैं पूरे मामले को लेकर एडिशनल अस्पी अनिल सोन करनी क्या कुछ कहा है झाल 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 सुमेदा के पमन सिंग द्वारा एक पामर्यारित और सापत्ति जैने के पोस्ट किया गया है दुर्गाजी के लिए इसकी जानकारी पुलिस पे आने पर आना चुरहटा द्वारा जाज करके उसमें कारवाई की गई है आपरात का पंजियन किया गया है दो सो पंचानबे भारती दंग्यदान के पहट फाई यार बज़ी है जिसकी साइवर के मादजन से जो दीवद उसके साख्ष ली जाए गी इसमें कौन-कौन इंबाल है और किसका मोबाईल था और जो नाम लिखा गया है वो विक्ति है या नहीं किस संबन वे विवेशना क जाकर के कान वहीं कि या जिए जिए हो निया दो में राएं